Khushi fashion hindi channel को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन को भी दबाएं ताकि टेलरिंग से जुड़ी सारी अपडेट आपको मिलती रहे।
सबसे पहले हमने ये ब्लाउज है वो मेजरमेंट का है वो ले लिया। तो यहाँ पर shoulder जहाँ से अटैच है वहाँ से हम इसका मेजरमेंट करेंगे लंबाई के लिए। तो ये वाला जो हिस्सा है वो सीधा रहता है, तो यहाँ से हम मेजरमेंट करेंगे तो तेरह इंच हुई। तो इसकी लंबाई जो है ब्लाउज़ की बैक साइड में हमने तेरह इंच का नाप लिया। बैक साइड से हमेशा हम जो मेजरमेंट लेते हैं वो बैक साइड से ही लेंगे। तो अब यहाँ पर एक मार्किंग सबसे पहले हम ये वाला जो है वो सिलाई का करेंगे और उसके बाद एक और मार्किंग करेंगे। तो लेंथ जितनी हमें है उतनी ही रखेंगे तेरह इंच। और यहाँ पर एक मार्किंग फिक्स टू फिक्स करेंगे और एक मार्किंग जो है वो कटिंग के लिए करेंगे। तो अब ये दोनों ही जो मार्किंग है उससे हम इस तरीके से मार्किंग करेंगे। और अब हम यहाँ पर मेजरमेंट का जो ब्लाउज है उससे हम उल्टा करेंगे इस तरीके से। और इसके बाद इसको एकदम सही तरीके से हमें रखना है और इसे चार फोल्ड कर देना है इस तरीके से। और इसमें हमें ऊपर की साइड जो है वो आगे का भाग इस तरीके से आना चाहिए। और अब हम यहाँ पर इस तरीके से सबसे पहले अच्छी तरह से हम इसे बिछा लेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पर हम मार्किंग करेंगे। तो सबसे पहले ये जो फिक्स टू फिक्स है जहाँ पर सिलाई है वहाँ पर एक मार्किंग करेंगे और उसके बाद एक मार्किंग जितनी हमें रखना है उतना दो इंच जितना वो रखेंगे। उसके बाद हम जो डांट लगाएंगे उसके लिए एक इंच का मार्किंग यहाँ पर हमने अलग से किया है। और अब हम यहाँ पर गले का जो है वो मार्किंग करेंगे। तो इसमें ब्रॉड गले है तो यहाँ से ज़्यादा चौड़ा नहीं लेंगे, तो ये वो हिसाब से यहाँ पर हम मार्किंग करेंगे। यहाँ पर एक फिक्स टू फिक्स मार्किंग करेंगे और दूसरा मार्किंग जो है वो सिलाई के लिए। तो ये जो स्लीव है नेट की है तो अंदर की तरफ इसको फोल्ड किया है, लेकिन हम जो करेंगे उसमें बाहर की तरफ फोल्ड आएगा।
तो यहाँ से अभी हम जो Armhole है इसका, तो अब यहाँ पर हम चेस्ट का मार्किंग करेंगे। तो ये जो चीज़ जहाँ पर चेस्ट है वहाँ से इस तरीके से। तो सबसे पहले ये जो फिक्स टू फिक्स चेस्ट है वहाँ से, और यहाँ पर हमें जितना भी कपड़ा एक्स्ट्रा चाहिए, दो इंच का चाहिए तो दो इंच का लगाएंगे, हम पौने दो इंच रखते हैं। तो ये पौने दो इंच पे हमने मार्किंग किया है। और अब हम यहाँ पर Armhole का जो भाग है वो हम कैसे यहाँ पर इसको मार्किंग करते हैं वो देखेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पर ये जो नेट की स्लीव है उसके हिसाब से हम फिक्स टू फिक्स करेंगे। बाकी जो सिंपल स्लीव होती तो ये जो कपड़ा है जहाँ से हमने स्लीव अटैच की है वो होता, तो हमें दो ये जो मार्किंग है एक सिलाई का और एक कटिंग का, दो अलग मार्किंग नहीं करने पड़ते। लेकिन इसमें हमें फिक्स टू फिक्स हमने मार्किंग किया है, तो ये मार्किंग अब जो है वो सिलाई के लिए हमें एक्स्ट्रा कटिंग के लिए निकालना पड़ेगा। तो वो यहाँ से पे सबसे पहले फिक्स मार्किंग जो है वो यहाँ पर कर लेंगे और इसके बाद हम कटिंग के लिए अलग से करेंगे। तो ये हो गया। अब हम चेस्ट मेजरमेंट करेंगे। तो नाप के जो ब्लाउज है उसमें आगे का पार्ट है, आई की जो पट्टी है वो एक्स्ट्रा छोड़ देते हैं। इस तरीके से मेजरमेंट करेंगे तो पौने आठ इंच हुआ। तो यहाँ पर हम पौने आठ इंच मेजरमेंट है वो परफेक्ट करेंगे। थोड़ा बहुत इधर उधर होता है तो हम इस तरीके से चेंज कर लेंगे और ये दोनों मार्किंग जो है वो हम अभी मिला लेंगे। तो ये मार्किंग हमने मिला लिए है और shoulder जो है वो यहाँ पर हम देख सकते हैं आठ इंच का है। तो shoulder जो कंधे गिरते हैं वो ये वो प्रॉब्लम जो है इसमें नहीं आएगा। और यहाँ से कटिंग कर लेना है। और उसके बाद यहाँ पर जितने भी हमने ये जो मार्किंग किए है वो मार्किंग हम इस तरीके से कर देंगे। और अब हम यहाँ पर टक्स का मार्किंग करेंगे तो इस तरीके से टक्स का मार्किंग करेंगे। अब आगे का जो भाग है वो हम कटिंग करेंगे। तो आगे का भाग हम जो भी पीछे का भाग है उससे एक इंच लंबा कटिंग करेंगे। तो यहाँ से हम नीचे से जो भी बढ़ाना है हमें वो नीचे से लंबा करेंगे। तो वो जो टक्स आएगा साइड में और आई की जहाँ पर हुक आई की पट्टी आती है वहाँ पर टक्स आते हैं। तो वो हिसाब से हम एक इंच लंबा रखेंगे फ्रंट वाला पार्ट, तो वह वहाँ तो वो वहाँ पर जो है वो एडजस्ट हो जाएगा। और अब यहाँ पर हम सबसे पहला Armhole जो है वो आगे का बड़ा होता है, तो Armhole जो है वो हम इस तरीके से यहाँ पर मार्किंग करेंगे। तो ये जो हमने Armhole का मार्किंग किया है वो हिसाब से हम कटिंग करेंगे। तो ये जो Armhole है वो हिसाब से हमने कटिंग कर दिया है। अब ये हम यहाँ पर जो है वो बस्ट पॉइंट का मार्किंग करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पर हम जितनी सिलाई के लिए एक्स्ट्रा कपड़ा है उतना वहाँ पर एक मार्किंग करेंगे, तो ताकि हमें जब मेजरमेंट करेंगे ताकि हमें पता चले कि कहाँ से हमें मार्किंग करना है। तो सबसे पहले ये जो बस्ट पॉइंट है वो हम हमारे पास मेजरमेंट का ब्लाउज़ है, तो ब्लाउज़ में कहाँ पर है वहीं से हम इसमें बस्ट पॉइंट लेंगे। तो यहाँ पर इस तरीके से हम मार्किंग ये जो है इसका मेजरमेंट करेंगे। तो सबसे पहले बस्ट पॉइंट इसका कहाँ से लिया हुआ है वो देखेंगे। तो शोल्डर से हमने मेजरमेंट कर लिया है। तो इसका जो बस्ट पॉइंट है वो साढ़े नौ इंच पर आ रहा है, तो हम साढ़े नौ इंच पर मार्किंग करेंगे, सिलाई का छोड़ देंगे इतना। और उसके बाद साढ़े नौ इंच पर बस्ट पॉइंट आ रहा है तो बस्ट पॉइंट साढ़े नौ इंच पर रख लेंगे। इसके बाद हम मार्किंग करेंगे कि जो टक्स है वो यहाँ से और हुकाई की जो पट्टी है वहाँ से कितना डिस्टेंस है, तो वो हिसाब से यहाँ पर हम देखेंगे। तो तीन सवा तीन इंच का डिस्टेंस है, तो वही हिसाब से यहाँ पर हुकाई की जो पट्टी आएगी उसका इतना एक्स्ट्रा छोड़ेंगे और उसके बाद तीन इंच पर मार्किंग करेंगे। यहाँ से भी उसी तरीके से मार्किंग करेंगे। और अब ये दोनों जो मार्किंग है इससे हम मिला लेंगे और यहाँ पर भी इस तरीके से मिलाएंगे। और अब यहाँ पर ये जो टक्स का है वो हमने डेढ़ इंच का टक्स लगाएंगे ताकि इसका जो पफ एंगल जो है वो एकदम बढ़िया सा बने। तो यहाँ पर हम डेढ़ इंच का लेंगे।
आगे का जो गला है वो कटिंग करेंगे। तो यहाँ पर शोल्डर जहाँ पर है वहाँ से इसे इस तरीके से हम मिला लेंगे। और अब ये जो हुक का की पट्टी आएगी उसका हमने एक्स्ट्रा छोड़ा हुआ है यहाँ पर ड्राफ्टिंग में, तो उतना हम एक्स्ट्रा छोड़ देंगे। बाकी ये जो ब्लाउज है वो हिसाब से इस तरीके से मार्किंग करेंगे। तो ये जो मार्किंग है वो हमने परफेक्ट कर लिया है। यहाँ से ये हम मिला लेंगे। और अब इसमें सिलाई का जो है वो एक्स्ट्रा रखेंगे। तो यहाँ से अंदर की तरफ सिलाई का एक मार्किंग करेंगे। तो यहाँ से अंदर की तरफ हम इस तरीके से मार्किंग करेंगे। तो ये जो मार्किंग है वो हिसाब से हम कटिंग करेंगे। तो ये जो है वो हमने कटिंग कर लिया है। अब हम दूसरे जो डाट है उसका मार्किंग करेंगे। तो ये वाला जो है गले के साइड से, तो गले का सिलाई काम छोड़ के यहाँ पर आ रहा है। तो यहाँ पर इस तरीके से डाट आएगा। तो ये वाला जो डाट है वो हम इसका जो डिस्टेंस है वो मेजरमेंट करेंगे तो दो इंच इतना है। तो ये दो इंच का यहाँ से मार्किंग करेंगे। तो ये जो मार्किंग हुआ है वो थोड़ा सा अलग टाइप का लग रहा है। तो यहाँ पर हम थोड़ा सा चेंजेस कर सकते हैं, क्योंकि ये जो मेजरमेंट का ब्लाउज होता है उसमें कभी-कभी सही से नहीं बनाया हुआ होता है। तो ये जो डाट है वो दोनों सेम नहीं आते हैं। तो ये वाला जो डाट है वो थोड़ा ऊपर आता है यहाँ पर। तो हम हमारे हिसाब से थोड़ा बहुत चेंजेस करेंगे। ये वाला जो है वो डाट गलत हमने कर दिया है, क्योंकि बस्ट पॉइंट का जो मिडल वाला डाट होता है वो और ये जो साइड के डाट है वो थोड़ा ऊपर नीचे होते हैं। और इसके बाद ये वाला जो डाट है उसका हमने मेजरमेंट कैसे लिया है वो भी हम देख लेते हैं। तो सबसे पहले ये जो Armhole का भाग है वो यहाँ से नापेंगे। तो ये पौने तीन इंच जितना हुआ, तो यहाँ पर हमने पौने तीन इंच पर मार्किंग किया है। और इसके बाद इसकी जो लंबाई है डांट की वो तीन इंच जितनी है। तो यहाँ से सिलाई का हमने छोड़ दिया और यहाँ से तीन इंच का मार्किंग कर लिया। तो इस तरीके से डांट का जो है वो मिल, मिलाव है वो हमने कर दिया है। और यहाँ पर अब साइड के जो डांट है वो कैसे लेते हैं वो बता देख लेते हैं। तो यहाँ पर इतना जो सिलाई का है वो छोड़ दिया, इसके बाद यहाँ पर डांट है और उसके बाद एक्स्ट्रा कपड़ा जो है नीचे की तरफ है। तो डांट का जितना भी हमें कपड़ा डांट में चाहिए उतना नीचे से ही लेंगे। तो यहाँ पर इस तरीके से ये वाला जो डांट है उसका मार्किंग करेंगे। तो जो सारे ही डांट है उसका हमने मार्किंग इस तरीके से किया है और यहाँ पर इस तरीके से हल्का सा ये जो पेपर होता तो आसानी से फोल्ड हो जाता, लेकिन ये जो कपड़ा है तो ये जो है वो थोड़ा कड़क है, तो हिसाब से यहाँ से प्रॉब्लम आ रही है। लेकिन इस तरीके से कटिंग होता है फोर फोर डाट वाला ब्लाउज, तो ये वाला सही है। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं अब हमें डांट है वो अब अब हमें सही दिख रहे हैं। तो इस तरीके से फोर डाट है वो हम कटिंग करते हैं और इसके बाद हम बैक साइड का गला कटिंग करेंगे। तो ये बैक साइड का जितना डीप गला है उतना डीप ही हमें मार्किंग करना है। तो एक मार्किंग गले के बराबर ही क्या करेंगे और दूसरा मार्किंग जो है वो हम सिलाई के लिए एक्स्ट्रा छोड़ेंगे। तो वो हिसाब से यहाँ पर अभी ये जो गला है वो नीचे से ब्रॉड करना पड़ेगा, क्योंकि ऊपर से तो कम ब्रॉड लिया है क्योंकि कंधे गिरते हैं वो प्रॉब्लम आती है इसलिए, लेकिन नीचे से तो हमें ब्रॉड ही चाहिए। तो इस तरीके से वी गला हमें बनाना है। तो इस तरीके से हम वी गला जो है वो यहाँ से अब हम कटिंग करेंगे। अब हम यहाँ पर स्लीव कटिंग करेंगे। तो स्लीव का जो मेजरमेंट है वो यहाँ पर साढ़े चौदह इंच की स्लीव की लेंथ है और मोरी जो है वो दस इंच की है। और इसके बाद यहाँ पर हम स्लीव का कटिंग करेंगे। तो स्लीव में हमें डेढ़ इंच की फ्रिल लगानी है, तो वो हिसाब से हम तेरह इंच की कटिंग करेंगे और डेढ़ इंच की फ्रिल आएगी ताकि साढ़े चौदह इंच की स्लीव रेडी हो जाए। तो यहाँ पर हम ये बात जो है वो एकदम खास ध्यान रखनी है, वरना स्लीव जो है वो लंबी हो जाएगी। तो अभी हम ये जो तेरह इंच की स्लीव है यहाँ से कटिंग करेंगे।
इसके बाद ये जो मार्किंग है वो हम करेंगे दो मार्किंग, और इसके बाद तीन इंच का इसका Armhole के लिए हम शेप देंगे स्लीव का, वो तीन इंच नीचे रखते हैं। और यहाँ पर जितना भी Armhole है उसे आधा पौना इंच कम रखेंगे ताकि ये जो स्लीव है वो परफेक्ट बैठ जाए। तो यहाँ पर स्लीव की जो मोरी है तो यहाँ पर हमने पाँच पे मार्किंग किया है और इस तरीके से ये जो मार्किंग है उससे हम मिला लेंगे। तो अब हम यहाँ पर इस तरीके से शेप देंगे, यहाँ पर हम इस तरीके से शेप देंगे। तो यहाँ पर हम मार्किंग कर लेते हैं और मार्किंग करने के बाद हम इसे कटिंग करेंगे। और अब हम यहाँ पर Armhole का जो स्लीव का भाग है आगे का वो हम कटिंग करेंगे। तो ब्लाउज में हम इस तरीके से आगे का भाग जो है वो कटिंग करते हैं। ड्रेस की बात अलग है, ड्रेस में हम अलग तरीके से कटिंग करते हैं, लेकिन ब्लाउज जो है उसमें हम इस तरीके से स्लीव का जो आगे पीछे का पार्ट होता है वो हम कटिंग करते हैं। तो अब यहाँ पर हम साफ देख सकते हैं ये आगे का पार्ट हो गया और ये पीछे का हो गया, और जो स्लीव है वो एकदम परफेक्टली हमने कटिंग कर ली है। तो पूरा जो ड्राफ्टिंग कटिंग है वो पूरा हमने एकदम परफेक्ट तरीके से कटिंग कर लिया है। तो ये स्लीव हम देख सकते हैं एकदम परफेक्ट मिडल में आ गई। तो ये था आज का हमारा वीडियो, आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर हमारा वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ।